हेलो स्टूडेंट्स, आज हम करेंगे chapter first source of food. तो इसमें स्टार्ट करेंगे फर्स्ट टॉपिक है जो आपका नीड फॉर फूड। सो वो कहते हैं all living organism need food, not only human beings but even animals need food for living. Food is essential for both animal and plants. We feel exhausted and weak if we do not eat for a few days. We cannot live without food for more than a few days. वो कहते हैं अगर हम फूड ना खाएं तो हम ज़िंदा नहीं रह सकते, इसलिए हर एक एनिमल और ह्यूमन बीइंग को फूड जो है वो बहुत ज़्यादा ज़रूरत है उसकी, क्योंकि इससे हमें एनर्जी मिलती है। हम डेली की जो भी हमारे एक्टिविटीज़ हैं काम करते हैं वो सारे फूड की वजह से ही करते हैं। अगर हम ना खाएँ तो हम वीक फील करेंगे, बहुत ज़्यादा कमज़ोर फील करेंगे, ठीक है। नेक्स्ट आ गया आपका फंक्शन ऑफ फूड। तो फंक्शन ऑफ फूड में देखो फर्स्ट है ये हमें एनर्जी प्रोवाइड करता है, सेकंड ग्रोथ प्रोवाइड करता है, ग्रोथ होती है हमारी बॉडी की। उसके बाद है it helps in healing injuries and protect our body from disease. ये हमारी बॉडी को जो डिजीज़ है, ठीक है, उन उनसे प्रोटेक्ट करता है। एंड उसके बाद it keeps our body warm, ये हमारी बॉडी को क्या करता है। नेक्स्ट आ गया आपका variety of food. Variety of food में देखो वैरायटी का मतलब क्या होता है कि बहुत सारी डिफरेंट डिफरेंट टाइप्स हो गई, बहुत सारी डिफरेंट फूड हो गई, जैसे फास्ट फूड हो गया, हमारा हमारा जो रीजन है पंजाब है उसका स्पेशल फूड हो गया एक, है ना, साउथ इंडियन फूड हो गया जैसे। और इसमें जो फूड हम डेली जो हमारी डाइट प्लान होता है उसमें क्या होता है, देखो जो मॉर्निंग के टाइम है हम उसे ब्रेकफास्ट कहते हैं, फिर हम लंच करते हैं और जो है फिर हम डिनर करते हैं, ठीक है। तो ये हमारा क्या है, वैरायटी ऑफ फूड्स है। और हर एक वैरायटी में डिफरेंट फूड जो हम खाते हैं, जो मील हम लेते हैं खाने के लिए चीज़ वो अलग से होती है, ठीक है। जैसे मॉर्निंग में हम थोड़ा जैसे कुछ पराठा वगैरह खा लिए, ठीक है, फिर जो हैवी फूड है वो हम जो लंच है उसमें ले सकते हैं। एंड रात को हमने क्या करना है, डिनर में लाइट फूड जो है हमने लेना है, ठीक है। उसके बाद आ गया आपका हर एक पीपल जो है अपना अपना उनका डिफरेंट वैरायटी ऑफ फूड को वो यूज़ यूज़ करते हैं, ठीक है। And the next one is okay, next आ गया आपका SOURCES OF FOOD. अब SOURCES OF FOOD का मतलब क्या होता है कि हमें फूड मिल कहाँ से रहा है। तो सबसे जो बेस्ट SOURCES OF FOOD माना जाता है वो माना जाता है प्लांट्स को। जो ग्रीन प्लांट्स हैं वो अपना फूड अपने आप तैयार करते हैं, इसलिए उनको क्या कहा जाता है, प्रोड्यूसर्स कहा जाता है। और जो हम हैं ह्यूमंस हैं, जहाँ एनिमल्स हैं, वो सिर्फ और सिर्फ प्लांट्स के ऊपर डिपेंड करते हैं, उनसे फल फ्रूट खाते हैं, सब्जियाँ लेते हैं, फूल पत्तियाँ खाते हैं एनिमल्स जो है, इसलिए उनको सिर्फ क्या कहा जाता है, उनको कंज्यूमर्स कहा जाता है, ठीक है। नेक्स्ट आ गया हमारा फर्स्ट टॉपिक है जो इसमें फूड फ्रॉम प्लांट्स, कि कौन कौन सा फूड जो है वो हमें प्लांट्स प्रोवाइड करते हैं। तो इसमें हमें पता है कि जो ग्रीन प्लांट्स है वो with the help of carbon dioxide, sunlight, water and chlorophyll की हेल्प के साथ वो फोटोसिंथेसिस प्रोसेस करते हैं और उससे अपना फूड बनाते हैं, ठीक है। और वो फूड जो है हम यूज़ करते हैं, उस फूड को हम यूज़ करते हैं खाने के लिए। जैसे हमें जो रूट्स से फूड मिल रहा है तो रूट्स में कुछ ऐसे प्लांट्स होते हैं जिनका जो अपना फूड है उनको रूट्स में स्टोर करके रखते हैं और फिर हम उनको खाते हैं, ठीक है। हम उनको यूज़ यूज़ करते हैं एज अ फूड यूज़ करते हैं उसको, ठीक है। जैसे कुछ एग्जांपल्स इन्होंने दी है नीचे, रेडिश है, स्वीट पोटैटो हो गया, कैरेट हो गया, तो ये आपके डिफरेंट डिफरेंट एग्जांपल हो गई, आपने इनको रीड आउट करना है, ठीक है। इसके बाद आपने देखो जो नेक्स्ट है आपका वो है स्टेम।
ठीक है। स्टेम में क्या आएगा, नेक्स्ट है स्टेम। देखो some plant store food in their stem. कुछ प्लांट ऐसे हैं जिन जो अपना फूड स्टोर करते हैं स्टेम्स में, और वो स्टेम हम क्या करते हैं, यूज़ करते हैं as a food. Stem in a sugar cane is full of sugary juice. जो शुगर केन की वो बात कर रहे हैं उसमें वो कहते हैं वो फुल होता है शुगरी जूस के साथ, और हम उसको यूज़ यूज़ करते हैं खाने के लिए, ठीक है। जो एज अ फूड यूज़ करते हैं उसको, ठीक है, चाहे वो कोई उसका फूड खाने वाली चीज़ हो, जहाँ वो कोई पीने वाली चीज़ हो, ठीक है। उसके बाद ऐसी कुछ और एग्जांपल इन्होंने दी है, आपने कुछ एक या दो एग्जांपल इसमें से याद करनी है, ठीक है। जैसे पोटैटोज़ है, कॉर्न्स है, तो आपने ये सारे एग्जांपल्स याद रखनी है। जैसे जिंजर है, ठीक है, जो आपको ईजी लगे वो एग्जांपल आपने याद रखनी है, ठीक है। तो ये जो स्टेम्स हैं उसे हम यूज़ करते हैं एज अ फूड, ओके। इसके बाद आगे नेक्स्ट आपका जो है वो होगा देखो लीव्स। अब लीव्स में क्या है, लीव्स में हमारे पास क्या आएगा, leaves are the widely used as a part of our food. Leaves from lettuce are eaten as salad, cabbage, ठीक है। तो ये डिफरेंट एग्जाम्पल इसमें भी दिए है। अनियन वगैरह जो है हम यूज़ करते हैं, इनकी जो लीव्स होती हैं उसमें जो हम फूड होता है वो हम यूज़ यूज़ करते हैं, ठीक है। तो कुछ प्लांट्स ये ऐसे हैं जिन जो फूड को स्टोर करते हैं इन द लीव्स, और वो हम यूज़ करते हैं अपने लिए, ठीक है। नेक्स्ट आ गया फ्लावर्स। फ्लावर्स में कॉलीफ्लावर है, ठीक है, ब्रोकली है, बनानाज है, तो हम ये यूज़ करते हैं एज अ फूड। जो सिर्फ और सिर्फ फ्लावर्स में अपना फूड स्टोर करते हैं, ऐसे प्लांट्स होते हैं जो अपना फूड फ्लावर्स में स्टोर करते हैं और हम उनको यूज़ करते हैं खाने के लिए, ओके। नेक्स्ट आ जाओ, नेक्स्ट इसमें आपका क्या आएगा, फ्रूट्स आ गए, ठीक है। फ्रूट्स में क्या है, फ्रूट्स आपको पता ही है, आप बहुत सारे फ्रूट यूज़ करते हो, जैसे कुछ ऑरेंज हो गया, ग्रेप्स हो गए, मैंगो, बनाना, पपाया, ठीक है। All these are the sources of food, ठीक है। इनसे हमें फूड मिलता है और ये हम खाते हैं। और ये ये सारे सोर्स किसके हैं, ये प्लांट्स के द्वारा हमें प्रोवाइड किए जाते हैं। ये जो फूड सोर्सेज हैं ये हमें प्लांट्स प्रोवाइड करते हैं, ठीक है। तो नेक्स्ट टॉपिक जो है आपका उसको करते हैं। नेक्स्ट आ जाएगा आपका सीड्स। सीड्स में भी आपको कुछ डिफरेंट टाइप्स के फूड जो है वो मिल जाएंगे, जैसे इसमें से ग्रेन्स आ जाएंगे, पल्सेस आ जाएंगी, एडिबल ऑयल्स आ जाएंगे। तो आपने इसमें एग्जांपल से याद रखनी है कि ग्रेन में हम क्या कुछ यूज़ करते हैं, वीट, राइस, बार्ले, ओट, ये सब चीज़ें हैं जो हम यूज़ करते हैं, जो कि बहुत सारा रिच होते हैं। Source of flour use for making and baking of, ठीक है, loaves and bread, roasted corn, ये सारी चीज़ें इनसे बनती हैं। उसके बाद आ गया पल्सेस। पल्सेस होती है दाल, आपकी जो दाल आप खाते हैं वो भी हमें प्लांट्स ही प्रोवाइड करते हैं, जिनको हम यूज़ करते हैं as a food, okay. Next है एडिबल ऑयल। एडिबल ऑयल में देखो क्या होगा कि इसमें कुछ मस्टर्ड ऑयल आ गया, जैसे सरसों का ऑयल है हम यूज़ यूज़ करते हैं खाने के लिए, ठीक है। तो ये हमें सारे फूड प्रोवाइड कर सकते हैं एज आ फूड, हमें इनको यूज़ करते हैं। और ये हर एक चीज़ जो है, सीड है, फ्रूट है, फ्लावर है, हमें कौन प्रोवाइड करता है, ये प्लांट्स प्रोवाइड करते हैं हमें, ठीक है। तो एडिबल ऑयल में कुछ एग्जांपल दिया, मस्टर्ड है, सीजेम है, ठीक है।
सोयाबीन है, ग्राउंडनट है, कोकोनट ऑलिव ऑयल, ठीक है, तो सनफ्लावर, ये सारे ऑयल हम यूज़ करते हैं एज अ फूड। इसमें से कुछ ऐसे भी सीड हैं, कुछ ऐसे ऑयल है जिसको हम एडिबल ऑयल्स में नहीं रखते, जो खाने के लिए नहीं होते। For example castor oil and linseed oil, ठीक है, इट इज़ अ जो है these are not edible oils, ये खाने के लिए नहीं होते, ठीक है। नेक्स्ट आपने एग्जांपल देखना है हमने, इसके बाद आगे आपका देखो some non flowering plant as a source of food. कुछ ऐसे प्लांट्स भी हैं जो नॉन फ्लावरिंग होते हैं, जिनके ऊपर फ्लावर्स नहीं होते, लेकिन फिर भी हम उनको यूज़ करते हैं as a source of a food. For example fungus है, plant such as mushroom, okay, जो ये सारे प्लांट्स हैं ये नॉन फ्लावरिंग प्लांट होते हैं, लेकिन हम इनको यूज़ करते हैं as a food because they are rich in protein. इसमें बहुत ज़्यादा प्रोटीन होता है, इसलिए हम इनको यूज़ करते हैं एज अ फूड यूज़ करते हैं, okay. No other fungus plant is edible, कोई और इनके अलावा कोई और भी फंगस प्लांट जो है वो एडिबल नहीं होता, खाने के लिए नहीं होता, ठीक है। उसके बाद देखो आपका आ गया फूड फ्रॉम एनिमल्स। पहले अभी हमने बात की थी food from plants, now we are going to talk about food from animals. Animals are good source of food for man and other animals. देखो जो एनिमल से हमें फूड मिल रहा है, जो हम फूड लेते हैं एनिमल से, वो ह्यूमन के लिए भी होता है और वो जो एनिमल्स हैं उनके लिए भी होता है। देखो कुछ बड़े एनिमल्स हैं जो वो छोटे एनिमल्स को खा जाते हैं, ठीक है। वैसे ही ह्यूमन क्या करता है, वो भी एनिमल्स को खाता है, जैसे हम मीट खाते हैं तो वो हम उनको यूज़ करते हैं एज अ फूड, ओके। तो जो फर्स्ट है, फर्स्ट फूड की बात करें, वो कौन सा है, इसमें मिल्क आ गया, ठीक है। मिल्क हमें पता है हम सभी यूज़ करते हैं, ठीक है। तो मिल्क में क्या है, milk is a good source of food, पहली बात तो ये हो गया। Milk is a complete food, complete food माना जाता है इसे क्योंकि जो मिल्क है वो प्रोटीन रिच होता है और इसमें कैल्शियम बहुत ज़्यादा होता है। और एक चीज़ और भी है कि ये कंप्लीट फूड तो है, लेकिन फिर भी इसमें कुछ ना कुछ कमियां होती हैं, जैसे इस ये इसमें फाइबर और विटामिन सी की कमी होती है। डेफिशिएंट लिखा ना यहाँ पे, तो डेफिशिएंट का मतलब होता है कमी होना, ठीक है। But milk is a good source of butter, cheese, curd, ठीक है, खोया कहते हो, और घी। तो ये सारी चीज़ें हमें मिल्क से ही मिलती है, जो बहुत ज़्यादा हमारे लिए अच्छी हैं और हमें बहुत ज़्यादा जो एनर्जी प्रोवाइड करती है बॉडी को, ठीक है। नेक्स्ट आगे हमें एनिमल से क्या मिलता है, एग्स मिलते हैं, अंडे हम खाते हैं as a food, come from birds like hen, goose, turkey and duck. तो ये भी जो एग्स हैं वो भी रिच होते हैं प्रोटीन एंड विटामिन्स। तो ये हो गए दो फूड ऐसे जो हमें एनिमल से मिलते हैं। नेक्स्ट फूड की बात करेंगे हम मीट। तो देखो जो नॉन वेजिटेरियन होते हैं वो मीट खाते हैं, ठीक है। मीट क्या होता है, एक एडिबल एनिमल फ्लैश होती है, मांस खाते हैं जो लोग, वो उसे मीट कहते हैं, ठीक है। तो मांस को मांस खाते हैं ऐसे लोग, तो वो किस किस का मांस खा सकते हैं, जैसे गोट है, शीप है, बर्ड्स है, फिश एंड वाइल्ड एनिमल्स है, उनकी जो फ्लैश है उनको यूज़ किया जाता है एज अ फूड, ठीक है। और our sea food include edible flesh from Prawn, crab and other fresh and sea water animals. कुछ लोग फ़िश खाते हैं तो वो सी एनिमल्स हैं, ठीक है। तो ये एनिमल्स हम यूज़ करते हैं। कुछ लोग ऐसे हैं जो नॉन वेजिटेरियन है और वो यूज़ करते हैं इनको as a food. Okay, next आ गया honey. Honey comes from honey comb, ठीक है। आपको पता है मधुमक्खियों का जो छत्ता होता है उसमें से हमें हनी मिलता है और हनी भी हमारे लिए बहुत अच्छी चीज़ है और ये हमें शुगर प्रोवाइड करता है, ठीक है। उसके बाद आ गया आपका topic eating habits of animals. अब एनिमल्स की खाने की आदतें क्या हैं, उनकी हैबिट्स क्या हैं कि वो क्या-क्या खाते हैं और कौन-कौन सी एनिमल्स क्या-क्या चीज़ें खाते हैं, ठीक है। तो इसमें कुछ डिफरेंट जो है एग्जांपल्स आएंगे, जैसे फर्स्ट है हर्बीवोरस। हर्बीवोरस होते हैं, कार्निवोरस होते हैं एंड ओमनीवोरस। थ्री टाइप्स के एनिमल्स हैबिट्स हैं। तो हम फर्स्ट को डिस्कस करेंगे। फर्स्ट जो है आपकी वो है हर्बीवोर्स। हर्बीवोर्स में क्या होता है, वो एनिमल्स जो सिर्फ और सिर्फ क्या खाते हैं, eat only grass, leaves and seeds, fruits and other plants, ठीक है। जो सिर्फ और लीव्स खाते हैं, फूल पत्तियाँ खाते हैं, वो सारे एनिमल्स को हम क्या बोलते हैं, हर्बीवोर्स। और इसके एग्जांपल्स क्या आगे, cow, buffalo, horse mainly eat grass. Goat and sheep जो है वो लीव्स खाती हैं, ठीक है। तो ये आगे हर्बीवोरस जो सिर्फ और सिर्फ प्लांट खाते हैं। देखो ये जो दिख रहा है आपको इसमें, ये दोनों क्या खाते हैं, फूल पत्तियाँ खाते हैं, ठीक है। ओके, नेक्स्ट आगे कार्निवोर्स। कार्निवोर्स वो हैं जो क्या करते हैं, मांस खाते हैं। सिर्फ और सिर्फ क्या खाते हैं, वो मांस खाते हैं, वो प्लांट्स नहीं खाते, ठीक है। वो <clears throat> हरी सब्जियां ऐसा कुछ नहीं खाते, वो सिर्फ और सिर्फ मांस खाते हैं। छोटे जो उनसे छोटे एनिमल्स हैं वो उनको खा जाते हैं। फॉर एग्जांपल लॉइन हो गया, टाइगर हो गया, फ्रॉग, कैट, स्पाइडर, तो ये सारी चीज़ें हैं जो सिर्फ और सिर्फ मांस खाती हैं और इन एनिमल्स को क्या कहा जाता है, कार्निवोर्स कहा जाता है। नेक्स्ट आ गया आपके ओमनीवोर्स। देखो ओमनीवोर्स कौन खाते हैं, जो दोनों खा जाते हैं, प्लांट्स को भी खाते हैं और एनिमल फ्लैश को भी खाते हैं, मतलब मांस भी खाते हैं और एनिमल्स को भी खा जाते हैं, ठीक है। उन्हें कहते हैं ओमनीवोर्स। और ओमनीवोर्स के एग्जांपल है fox, dog, hen, ants, crow, sparrow and are omnivores. जैसे देखो डॉग है, डॉग को अगर मीट दे दो तो वो मीट भी खा लेता है, और अगर डॉग को कोई फल फ्रूट दे दो, सब्जियां दे दो, रोटी दे दो, वो भी वो खा सकता है, ठीक है। तो मतलब डॉग ऐसा है जो दोनों चीज़ें खाता है और जो एनिमल्स दोनों खाते हो, प्लांट्स और मांस, उनको हम कहते हैं ओमनीवोर्स। ओके, नेक्स्ट आएंगे। नेक्स्ट क्या आपका टॉपिक बचा है लास्ट जो है food culture of different region in India. देखो हम कहते हैं India is a diverse country. India बहुत सारी डाइवर्सिटी है, यहाँ पे बहुत सारे डिफरेंट लोग रहते हैं, बहुत सारे स्टेट्स हैं, उन सब स्टेट्स का डिफरेंट फूड है। जैसे जो हमारा फूड है हिल एरियाज़ में रहते हैं उनका फूड अलग है, जो साउथ इंडियन लोग हैं उनका फूड अलग से है। पंजाब, हरियाणा, राजस्थान, मध्य प्रदेश, उत्तर प्रदेश जो पीपल हैं ये सारे इनके जो खाना है, जो फूड है वो रोटी और दाल को ज़्यादा ये प्रेफर करते हैं, उनको अच्छा लगता है ये खाना, ठीक है। Meat is eaten all over the country. जो मीट है वो हर एक देश में, पूरे देश में खाया जाता है। Fish and sea food is eaten by the people living along the sea coast. अब देखो जो लोग समुद्री एरियाज़ में रहते हैं, जो लोग सी के पास रहते हैं, वो लोग फ़िश खाना पसंद करते हैं, ठीक है। Fish is also common food for people living near water bodies. जो लोग कुछ वाटर बॉडीज़ है जैसे झरने हैं, नहरें हैं, झील वगैरह है कुछ, जहाँ पे वो मच्छियाँ उनको मिल सकती हो, फिश मिल सकती हो ईजी, तो वहाँ के लोग भी फिश खाते हैं, ठीक है। As such in India we find South Indian food, Punjabi food, Rajasthani food, Bengali food and other common man's food all over India in the roasted grains, ठीक है, popcorn, roasted gram, roasted peanut. तो ये सारी चीज़ें ऐसी है जो कॉमन है, लेकिन हर एक स्टेट का अपना अपना अलग से फूड है, ठीक है। So these are the different regions और फूड कल्चर जो है इंडिया में पाया जाता है। डिफरेंट डिफरेंट रीजन्स हैं, डिफरेंट फूड वो यूज़ करते हैं खाने। सो चैप्टर इज़ ओवर, आपका चैप्टर जो है वो यहाँ पे कंप्लीट होता है। और इसके बाद मैंने आपको जो क्वेश्चन आंसर है और एक्सरसाइज है वो आपने करनी है, ठीक है। तो जो आपके यहाँ पे प्रेजेंट है ये टर्म एट ग्लैंस, तो इनको आपने करना है, ठीक है, इसको। तो फर्स्ट इसमें ऑटोट्रॉफ है, ये आपको पता चल गया कि ऑटोट्रॉफ्स क्या होते हैं। तो ऑटोट्रॉफ्स क्या है आपको पता ही है। ऑटोट्रॉफ्स का मतलब क्या है कि जो अपना फूड अपने आप तैयार करते हैं वो ऑटोट्रॉफ्स होते हैं। कार्निवोर्स क्या हैं, जो सिर्फ और सिर्फ मांस खाते हैं। हर्बीवोर्स क्या हैं, जो प्लांट्स और लीव्स वगैरह जो है प्लांट्स के उनको खाते हैं। हेट्रोट्रॉफ्स, हेट्रोट्रॉफ्स हैं जो अपना फूड अपने आप प्रिपेयर नहीं करते, वो किसी और के ऊपर डिपेंड करते हैं, ठीक है। उसके बाद है न्यूट्रिशन। न्यूट्रिशन वो चीज़ है जिससे हमें फूड, जो फूड हम खाते हैं हमारी बॉडी की ग्रोथ के लिए, ठीक है, वो न्यूट्रिशन होते हैं। न्यूट्रिएंट्स वो हैं जो सब्सटेंस हमें एनर्जी प्रोवाइड करते हैं, हमारी ग्रोथ करते हैं, हमारी लाइफ एक्टिविटीज़ हमें करने के लिए एनर्जी प्रोवाइड करते हैं। ओमनीवोर्स वो होते हैं जो दोनों खाते हैं, प्लांट्स और मांस दोनों को खा जाते हैं, वो ओमनीवोर्स होते हैं। And the last is very important scavengers. Scavengers वो हैं जो डेड एंड डिकेइंग फूड, जो आपकी सराउंडिंग में मान लो कोई एनिमल्स, मान लो कोई मर गया है, जानवर मर गया है, वो रोड पे पड़ा है, तो वो क्या करते हैं, उनके ऊपर जो कीड़े मकोड़े उनको लग जाते हैं, ठीक है, वो उनको छोटे छोटे पार्ट्स में डिवाइड कर देते हैं और फिर जो स्कैवेंजर्स हैं वो उनको खा जाते हैं, उठा के ले जाते हैं वहाँ से, खा जाते हैं, तो वो एरिया क्लीन हो जाता है वहाँ से। तो इनके एग्जांपल है वल्चर हो गए, crow, sparrows and other birds and ants, जो वहाँ की बॉडी, जो डेड बॉडी है उसको खा जाते हैं, उसे स्कैवेंजर्स कहते हैं, ठीक है। सो आपका चैप्टर यहाँ पे ओवर हो गया, ठीक है। और इसमें से जो एक्सरसाइज है वो आपने इसमें से फिल करनी है, देख के ढूंढना है उसको। अगर फिर भी किसी बच्चे को डाउट हो तो प्लीज़ मुझे बता देना। Thank you.